नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त रवि शुक्ला। दोस्तों, क्या आप जानते हैं इस समय रेलवे कौन सी ट्रेनों का संचालन कर रही है? क्योंकि हम लोग प्रतीक्षा कर रहे हैं कि रेलवे कब से पैसेंजर ट्रेनों का संचालन करेगी और आज मैं पैसेंजर ट्रेनों के बारे में बिल्कुल भी बात नहीं कर रहा हूँ। दरअसल आज मैं बात कर रहा हूँ Covid-19 Parcel Special ट्रेनों के बारे में, यानी कि जब से रेलवे ने अपनी ट्रेनों को ब्लॉक किया है, यानी कि पैसेंजर ट्रेनों को बंद किया है, रेलवे तभी से पार्सल स्पेशल ट्रेनों का संचालन कर रही है। दोस्तों, यहाँ आपके मन में एक सवाल उठना चाहिए कि पार्सल स्पेशल क्यों है, आखिर क्या खासियत है इस train की जो इसमें स्पेशल लगा हुआ है। दरअसल दोस्तों ऐसा है कि इस समय सभी ट्रेनों का संचालन बंद है और जो दैनिक उपयोगी की वस्तुएँ हैं उसको एक स्थान पर दूसरे स्थान पर पहुँचाने के लिए train के अलावा कोई भी माध्यम नहीं है, इसलिए रेलवे आ, कुछ ट्रेनों का संचालन कर रही है जिसकी संख्या अभी आज की डेट में 200 है, यानी 200 के करीब स्पेशल ट्रेनों का संचालन कर रही है। अब इसकी खासियत यह है कि इसमें आने जाने वाला माल, यानी कि जो मेटल इसमें लोड होता है या अनलोड होता है, उससे पहले उसको सैनिटाइज किया जाता है और बेहद सेफ्टी के साथ इस माल को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाया जाता है। दोस्तों, दूसरी खासियत यह है कि भारत के इतिहास में अब तक कोई भी मटेरियल को लाने ले जाने वाली train टाइम टेबल के हिसाब से नहीं चलती थी, यानी कि अब इन ट्रेनों का जो संचालन हो रहा है वो जिस तरह से पैसेंजर train का संचालन टाइम टेबल के हिसाब से होता था उसी हिसाब से हो रहा है। साथ ही साथ जो हमारी मालगाड़ियाँ चलती थी वो काफ़ी लंबे रूट की होती थी और काफ़ी ज़्यादा उनकी लेंथ होती थी, यानी उसमें कोचेज़ बहुत ज़्यादा होते थे, जैसे 50-60 कोचेज़ होते थे, कहीं कहीं देखा गया 70-70 कोचेज़ भी होते थे। लेकिन इन ट्रेनों में जितनी ज़रूरत है उतने ही कोच को लगाया जा रहा है, 5 कोच भी जा रहे हैं, 10 कोच भी जा रहे हैं। दोस्तों, ऐसा इसलिए किया गया है कि जैसे एक स्थान से दूसरे स्थान पर, मानिए आपको मुंबई से अहमदाबाद मटेरियल भेजना है तो जितना मटेरियल होगा उतना ही कोचेज़ इसमें लगाए जाएंगे ताकि वो मटेरियल आसानी से और कम खर्चे में पहुंच सके। और सपोज़ आपको जो है लखनऊ से गुवाहाटी मटेरियल भेजना है तो वहाँ पे आपकी कोचों की संख्या कुछ ज़्यादा हो रही है क्योंकि दूरी लंबी है और वहाँ पे जो है खाद्यान्न की मानिए कमी आती है या कुछ ज़रूरी वस्तुएं जैसे हमारा खाद्य वस्तु हो गई, इसमें आप ये मान लीजिए कि गेहूँ है, चावल है, आटा है, दूध है, चीनी है, चाय पत्ती है, इस तरह के प्रोडक्ट हैं, या मेडिकल इक्विपमेंट हो गए जैसे हमारे मेडिकल किट्स हो गई, दवाइयाँ हो गई या अन्य मेडिकल रिलेटेड वस्तुएँ हो गई या अन्य कोई भी वस्तु जो दैनिक उपयोगी में बहुत आवश्यक है, सिर्फ उन्हीं का ट्रांजैक्शन रेलवे द्वारा किया जा रहा है। दोस्तों, यहाँ अगर छोटे रूट की बात करें तो जैसे मैं आपको एक टाइम टेबल दिखा रहा हूँ, इस टाइम टेबल के अकॉर्डिंग आगरा से मथुरा के बीच जो ट्रेनें चलाई जा रही हैं, जो कि ज़रूरी वस्तुओं को पहुँचाया जा रहा है, तो आप देखिए पहले इस तरीके से पैसेंजर ट्रेनों का संचालन किया जाता था कि हाँ एक टाइम पे चलेगी और फिर टाइम पे पहुँचेगी, लेकिन आज के समय में जो Train यानी कि पार्सल पहुंचाने वाली ट्रेनों का संचालन किया जा रहा है, इसीलिए इसको Parcel Special Train कहा जा रहा है। और अगर आपको भी कहीं कुछ माल भेजना है तो आप इनके कस्टमर केयर नंबर 139 या कस्टमर केयर नंबर इनके 138 या ट्विटर के माध्यम से या इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे भी कुछ इन्फॉर्मेशन पा सकते हैं, या नज़दीकी स्टेशन पर जाकर वहाँ से भी इन्फॉर्मेशन पा के मटेरियल को बुक कर सकते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं इसके किराए की। दोस्तों इसका किराया रेलवे पी स्केल के अकॉर्डिंग ले रही है, जो कि सबसे लो रेट होता है इनका पी स्केल में, आ, क्योंकि आज के समय में जहां आप देख रहे हैं कि कोरोना की वजह से सब लोग अपने घरों में बैठ के काम कर रहे हैं, या आगे आ, क्या स्थिति आने वाली है, आ, सबसे ज़्यादा दिक्कत उन लोगों को होती है जो अपना बिज़नेस कर रहे हैं या डेली कमाने खाने वाले हैं। आ, तो पैसे की कमी को देखते हुए भी रेलवे ने यही निश्चय किया कि जनहित में, देश हित में इसको सबसे कम रेट में मटेरियल को एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाती है। दोस्तों अंत में मैं आ, अपने और अपने सब्सक्राइबर की ओर से, साथ ही देशवासियों की ओर से रेलवे के उन कर्मचारियों को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा जो इस विकट परिस्थिति में भी देश हित में हम लोगों के लिए कार्य कर रहे हैं। दोस्तों आशा करता हूं कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो कृपया करके मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम दोस्तों।